हम बनाने जा रहे हैं pizza. So simple and easy तरीका है। बोनलेस चिकन लिया थोड़ा सा और एक पैन लेंगे, उसमें इस चिकन को अच्छे से फ्राई करेंगे ताकि उसका पानी थोड़ा सा खुश्क हो जाए। बहुत इजी तरीका है। ये सिर्फ एक पिज़्ज़े के लिए है जो मीडियम साइज़, जो लार्ज साइज़ का होता है। लहसुन अदरक मिर्ची ली, इसको ग्राइंड करेंगे और चिकन के अंदर डाल देंगे। अच्छा, आपने चिकन के पानी को अच्छी तरह सुखाना है ताकि ये मसाला सारा इसमें मिक्स हो जाए। मैंने कुछ भी नहीं डाला, सिर्फ लाल मिर्ची और नमक ही डाला है। आप चाहें तो इसमें टिक्का फ्लेवर डाल सकते हैं, क्योंकि मैं अपने खानों को बहुत सिंपल तरीके से बनाती हूँ और सिंपल ही रखती हूँ, घर के मसालों से बनाती हूँ, क्योंकि जो घर के मसालों का जायका ना वो डिफरेंट होता है और मुझे यही ज़्यादा पसंद है। तो ये बहुत इजी तरीका है। अगर आप ये सोचें अब pizza बनाना है, क्या करें, कैसे बनता है, कोई भी रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत इजी बन जाता है। आप ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा एक दफ़ा। ये देखें हमारा जो चिकन का मसाला है और चिकन अच्छी तरह से रेडी हो चुका है। अब हम इसके अंदर थोड़ा सा ऑरिगेनो डाल देंगे। आपके पास है तो डालने, नहीं है तो नहीं डालें। मेरे पास था तो मैंने डाल लिया। इससे फ्लेवर बहुत इसका मज़े का आता है और अच्छी खुशबू भी आती है। अब हम आटा गूंद लेंगे और अपनी सॉस, रेड सॉस तैयार कर लेंगे, जो pizza की सॉस होती है। मैंने तीन टमाटर लिए हैं और उनको ऑयल में फ्राई करूँगी। इसी तरह से मैं टमाटरों का भी जो पानी है वो अच्छी तरह खुश्क कर दूँगी। सिर्फ मैंने हरी मिर्ची डाली है और गार्लिक पाउडर डाला है। देखिए बहुत इजी है ये सॉस बनानी, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। और मैंने इसमें ना एक दो क्यूब जो है ना चिकन कनौर क्यूब्स के भी डाल दिए मैंने, थोड़ा फ्लेवर जो है वो अच्छा आ जाएगा। आपकी मर्ज़ी है डालने हैं नहीं डालने, आप ऐसे सिंपल भी बना सकते हैं। देखिए बहुत इजी ये सॉस है, रेड सॉस जो हम बाहर से ख़रीदते हैं घर में बना सकते हैं। अब जी हमने अपने जो डो थी उसका हमने रेडी कर लिया है। अब इसको पैन में लगा देंगे बेल के डो को, और फॉक की मदद से इस तरह से इसके अंदर कर लेंगे। थोड़े थोड़े लाइट लाइट रखने हैं आपने। अब जो सॉस थी उसको हमने इसको लगा दिया है पिज़्ज़े के ऊपर। देखिए सॉस कितनी अच्छी बनी है ना, स्मूथ सी।
अब प्याज़ों को हम थोड़ा सा डालेंगे इसके ऊपर। ये बिल्कुल सिंपल मैंने बनाया है। वैसे मैं मशरूम्स भी डालती हूँ, कैप्सिकम भी डालती हूँ, लेकिन आज चूँकि घर पे मेरे पास कुछ भी नहीं था तो इसलिए मैंने सिंपल सा किया है। अब हमने चिकन जो मैरिनेट किया था उसको डाल दिया, चिकन को जो बनाया था हमने। अब चीज़ डाल दी। अब हम इसको बेक करने के लिए रख देंगे। आप लोग भी ट्राई कीजिएगा, बहुत सिंपल है। ले जी, हमारा pizza बिल्कुल रेडी है। बहुत यम्मी मज़े का बना है। बाय। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बाय।